हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Sleepy Classes में। तो आज के Pre-Mix में पांच क्वेश्चंस हम डिस्कस करेंगे Environment से रिलेटेड, जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप UPSC का ट्रेंड फॉलो करें तो काफ़ी गुड नंबर ऑफ क्वेश्चंस इस पर्टिकुलर सेगमेंट से पूछे जाते हैं। एंड सिंस आपका इंडियन फॉरेस्ट सर्विसेज का एग्जाम इंडियन civil service के साथ हो रहा है कुछ सालों से, तो कहीं ना कहीं आप अच्छे क्वेश्चन एक्सपेक्ट कर सकते हैं और ये आपके लिए डिसाइडिंग फैक्टर का रोल प्ले कर सकता है कि आप कट ऑफ के इस पार हैं उस पार। तो शुरुआत करते हैं, बट उससे पहले जो हमारी Pre-Mix रिविजन सीरीज चल रही है, तो कल इकोनॉमी से रिलेटेड तीन क्वेश्चंस आपसे पूछे गए थे, सॉल्यूशंस देख लेते हैं। जैसे कि पहले क्वेश्चन में बात हुई थी National Bank for Financing Infrastructure and Development Bill के बारे में। तीन स्टेटमेंट्स आपको दी गई थी, आपको बताना था इनमें से कौन कौन सी करेक्ट हैं, और यहाँ पर आपकी पहली दो स्टेटमेंट करेक्ट हैं कि ये आपका पार्लियामेंट्री कमेटी द्वारा यहाँ पर अपॉइंट नहीं किए जाते, सरकार द्वारा यहाँ पर अपॉइंट किए जाते हैं। ठीक है जी। सेकंड क्वेश्चन देख लेते हैं, जहां पर आपसे पूछा गया था कि क्या कॉन्सिक्वेंसेज रहेंगे अगर किसी प्रकार का इंक्रीज आता है फिक्स्ड इन्वेस्टमेंट में इकोनॉमी में, तो यहाँ पर डिक्रीज नहीं होगा जीडीपी में, ये आपका इंक्रीज रहेगा। करेक्ट बताया गया है कि कंजम्पशन में इंक्रीज आएगा, इन्वेस्टमेंट आउटलुक में इंक्रीज आएगा, बट आपकी जो इंटरेस्ट रेट है उसमें भी यहाँ पे डिक्रीज आएगा। तो सेकंड और थर्ड आपका करेक्ट था, उसी के आधार पर बी ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन है। थर्ड क्वेश्चन में कपिला कैंपेन के बारे में पूछा गया था किस चीज से रिलेटेड है, तो ये आपका पेटेंट से रिलेटेड है। तो यहाँ पर जिसने भी करेक्टली तीनों क्वेश्चंस को आंसर किया, अपनी ईमेल आईडी के साथ कमेंट पोस्ट किया है, तो वहां पर वो विनर रहे हैं और ये हमारे यूट्यूब कम्युनिटी पोस्ट और इंस्टाग्राम स्टोरीज पर अनाउंस किए जा चुके हैं। ठीक है जी, आज का Pre-Mix शुरू करते हैं। पहले क्वेश्चन के साथ बात की जा रही है सी बेड 2030 प्रोजेक्ट के बारे में। यहाँ पर दी हैं आपको तीन स्टेटमेंट्स, पूछा जा रहा है इनमें से कौन कौन स्टेटमेंट्स आपकी करेक्ट हैं। चार कोड्स आपको यहाँ प्रोवाइड किए गए हैं। पहले में कह रहे हैं आपका लॉन्च किया गया था यूनाइटेड नेशंस कॉन्फ्रेंस में इन 2017। सेकंड में कह रहे हैं ये आपकी कोलैबोरेशन प्रोजेक्ट है between the Nippon Foundation of Japan and General Bathymetric Chart of Ocean. Third में कह रहे हैं ये आपका अलाइंड है with the UN Sustainable Development Goal SDG 13 से to conserve and sustainably use the ocean, seas and marine resources. तो ये आपको तीन स्टेटमेंट्स दी गई हैं सी बेड 2030 प्रोजेक्ट से रिलेटेड। थोड़ा सोचिए इसके बारे में, करेक्ट ऑप्शन मार्क कीजिए, फिर डिस्कस करते हैं इस क्वेश्चन को। तो देखिए पहली दो स्टेटमेंट्स में तो बिल्कुल करेक्टली बताया गया है, 2017 में आपका ये लॉन्च किया गया था और इसमें जो जापान की निप्पन फाउंडेशन है और जो हमारा General Bathymetric Chart of Ocean है, इन लोगों का ये कोलैबोरेशन प्रोजेक्ट है। बट ये जो एसडीजी 13 है, तो 13 आपका किस चीज से डील करता है? क्लाइमेट चेंज से डील करता है। 14 आपका मरीन सस्टेनेबिलिटी से डील करता है। तो यहाँ पर आपका एसडीजी 13 नहीं, ये आपका 14 होगा। जितने भी आपके एसडीजीज हैं सभी के बारे में आपको पता होना जरूरी है। कौन कौन से एसडीजीज पे पर्टिकुलरली इंडिया काम कर रहा है ये भी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। पहली दो स्टेटमेंट्स यहाँ करेक्ट हैं, ए ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन है। जैसे कि आप देख ही चुके हैं फैक्चुअल नेचर का क्वेश्चन है, डिफिकल्टी लेवल हम इजी मीडियम कह सकते हैं, काफी बार डिस्कस भी हो चुका है, बट जस्ट आपका दोबारा रिवीजन हो जाए क्योंकि इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से पर्टिकुलर टॉपिक। तो जैसे कि हमने बात की सी बेड थर्टी के बारे में। तो बेसिकली इसमें क्या रहेगा, क्या ऑब्जेक्टिव क्या है कि जितना भी हमारा बैथोमेट्रिक डेटा है तो वो यहाँ पर तैयार करने की बात की जा रही है। अभी के हिसाब से अगर हम देखें तो one fifth of the world's ocean floor हम अभी इसकी ही मैपिंग की कर चुके हैं। ठीक है जी, ट्वेंटी थर्टी का प्रोजेक्ट रखा गया है कि पूरी सी मैपिंग वहां पर तैयार की जाएगी। क्यों इंपॉर्टेंट है ये प्रोजेक्ट, इतनी ज़्यादा रेलेवेंस या इंपॉर्टेंस क्यों है इसकी, कि बेसिकली अगर हमें डेप्थ और शेप का पता रहेगा सी फ्लोर का, जिसे जिस इस स्टडी को बैथोमेट्री कहा जाता है, तो वो फंडामेंटल रहेगा किस चीज़ के लिए कि जो आपके ओशन सर्कुलेशन है उसके अंडरस्टैंडिंग के लिए, टाइड्स के बारे में, सुनामी फॉरकास्टिंग होगी, फिशिंग रिसोर्सेज हो गए, तो ये सभी इंपॉर्टेंट फैक्टर्स हैं जिसके लिए आपकी ये जो प्रोसेस है, ये जो प्रोजेक्ट है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है जी, तो ये बेसिक बेसिक इन्फॉर्मेशन इस पर्टिकुलर क्वेश्चन से रिलेटेड। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। Second, anthropogenic human made SO2। अब इससे रिलेटेड आपको यहाँ पर कुछ स्टेटमेंट दी गई हैं, आपको बताना है कौन कौन सी यहाँ पर करेक्ट हैं। पहले में कह रहे हैं कि इंडिया का जो सल्फर डाइऑक्साइड एमिशंस हैं वो रिकॉर्ड किया है, सिग्निफिकेंट डिक्लाइन आया है उसमें ऑफ अप्रॉक्सीमेटली सिक्स परसेंट दो हज़ार उन्नीस में एज कंपेयर टू दो हज़ार अठारह। सेकंड में कह रहे हैं इंडिया दुनिया का सेकंड लार्जेस्ट एमिटर है सल्फर डाइऑक्साइड का। तो ये दो स्टेटमेंट्स आपको दी गई हैं, थोड़ा सोचिए इसके बारे में, करेक्ट ऑप्शन मार्क कीजिए, फैक्ट्स ही आपसे डायरेक्टली हम पूछे गए हैं। फिर डिस्कस करते हैं इस क्वेश्चन को। तो देखिए यहाँ पर जो पहली स्टेटमेंट में बात की गई है यही आपके लास्ट ईयर न्यूज़ में भी आई थी कि दो हज़ार उन्नीस में आपका यहाँ पर थोड़ा डिक्लाइन देखा गया है, जो हमारी सल्फर डाइऑक्साइड की एमिशन है उसमें डिक्लाइन देखा गया है छः परसेंट का, बट इंडिया आपका सबसे बड़ा एमिटर है, ना कि सेकंड लार्जेस्ट सल्फर डाइऑक्साइड का। तो सेकंड स्टेटमेंट आपकी यहाँ पर इनकरेक्ट हुई, पहली ही करेक्ट है, सो ये ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन है। तो बेसिकली ये जो पूरी रिपोर्ट है जिसके आधार पर ये पता लगा है तो वो निकाली गई है Greenpeace India and Centre for Research on Energy and Clean Air. ठीक है जी, इसी के आधार पर ये सारी आपकी बातें कही गई हैं कि जिसमें आपका दो हज़ार उन्नीस का जो डेटा है उसमें छः परसेंट का आपका डिक्लाइन देखा गया है और इंडिया ने एमिट की है twenty one percent of the global anthropogenic, जिसे हम ह्यूमन मेड कहते हैं, एस ओ टू एमिशंस। ठीक है जी, नियरली डबल that of कि रशिया का उससे हाफ है। तो यहाँ पर इंडिया ने हालांकि काफ़ी स्टेप्स लिए हैं क्लीन एनर्जी पर, बट स्टिल अभी भी वो सबसे बड़े यहाँ पर एमिटर हैं एस ओ टू एमिशंस के। ठीक है जी, और वहीं बात करें कि रिपोर्ट के आधार पर क्या पाया गया है कि कौन कौन से पर्टिकुलर हॉटस्पॉट्स हैं इंडिया में कि जो आपके थर्मल पावर स्टेशन हैं इन सभी लोकेशंस पर, तो ये आपके सबसे बड़े हॉटस्पॉट्स पाए गए हैं। तो इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, अगर आपको किसी भी तरीके से क्वेश्चन पूछा जाए तो इसे अच्छे से नोट कर लीजिए। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। सेकंड में बात हो रही है बायो डिकम्पोजर टेक्निक के बारे में। आपको दी गई हैं यहाँ पर तीन स्टेटमेंट्स, बताना है इनमें से कौन कौन सी स्टेटमेंट्स आपकी करेक्ट हैं। चार कोड्स यहाँ प्रोवाइड किए गए हैं। पहले में कह रहे हैं बायो डिकम्पोजर टेक्निक जो है वो कन्वर्ट करती है हाउस होल्ड वेस्ट को इनटू मैन्योर। सेकंड में कह रहे हैं जो टेक्निक है ये डिक्रीज करेगी यूज ऑफ फर्टिलाइजर्स और इसके चलते जो प्रोडक्टिविटी रहेगी फार्म सॉइल की वो भी यहाँ पर इंक्रीज करेगी। थर्ड में कह रहे हैं पूसा बायो डिकम्पोजर ये कंटेन करता है स्ट्रेन्स ऑफ फंगाई Which assist in producing enzymes जो कि एसेंशियल हैं आपकी डिकम्पोजिशन के लिए। तो ये तीन स्टेटमेंट दी गई हैं, थोड़ा सोचें इस बायो डिकम्पोजर टेक्निक के बारे में, आपके न्यूज़ में भी काफ़ी रही है। करेक्ट ऑप्शन मार्क कीजिए, फिर डिस्कस करते हैं इस क्वेश्चन को। तो देखिए यहाँ पर जो आपकी ये बायो डिकम्पोजर की टेक्निक है, इसमें बेसिकली क्या है, जो आपका स्टबल है जिसे जलाया जाता है, जिसकी वजह से बहुत ही एक हम कह सकते हैं एयर पॉल्यूशन का काफ़ी बड़ा रोल रहता है यहाँ पर, कि जो आपका स्टबल जलाया जाता है दिल्ली में जो एयर पॉल्यूशन हो रहा है उसमें बड़ा फैक्टर का रोल प्ले करता है। तो बेसिकली उस स्टबल को ये कन्वर्ट करेगा मेन्योर में, ना कि आपके हाउस होल्ड वेस्ट को। तो पहली स्टेटमेंट तो आपकी यहाँ पर इनकरेक्ट हुई, सेकंड और थर्ड बिल्कुल करेक्ट है और उसी के आधार पर आपकी सी ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन है कि इससे जो मेन्योर तैयार किया जाएगा उससे जो हमारी हम कह सकते हैं जो प्रोडक्टिविटी है सॉइल की वो तो बढ़ेगी, साथ के साथ जो हमारे फर्टिलाइजर्स हम यूज़ करते हैं उनका भी यूजेज वहाँ पर कम हो जाएगा। ठीक है जी, तो क्यों डिस्कस कर रहे हैं कि ये जो बेसिकली टेक्निक है, तो यहाँ पर ये शुरू किसने की, दिल्ली की सरकार ने। तो वहाँ पर अब दिल्ली की सरकार के जो चीफ मिनिस्टर हैं वो अपील कर रहे हैं केंद्रीय सरकार को कि वो दिल्ली के आसपास के जितने भी नेबरिंग स्टेट्स हैं उन्हें वहाँ पर गाइड करें, वहाँ पर उस तरीके के निर्देश दें कि वो भी इस तरीके का टेक्निक यूज़ करें ताकि जो स्टबल बर्निंग की वजह से जो पॉल्यूशन हो रहा है वो उसे वहाँ पर अवॉइड कर सकें। ठीक है जी, तो बहुत ही कॉस्ट इफेक्टिव वे यहाँ पर तैयार किया गया है और बेसिकली जो इसमें आपकी टेक्नोलॉजी है जिसका नाम है पूसा डिकम्पोजर, तो इसमें बेसिकली क्या रहता है कि ये आपके जो स्टबल है उसको चेंज करेगा मैन्योर में। किस तरीके से करेगा कि एक सॉल्यूशन यहाँ पर तैयार किया जाएगा जिसे उस स्टबल के ऊपर फेंका जाएगा, फिर कुछ दिनों के लिए उसे वैसे का वैसे रखा जाएगा, फिर कुछ समय बाद हम जब उसे देखेंगे तो वो आपका मैन्योर में कन्वर्ट हो चुका होगा। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ठीक है जी, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। बात की जा रही है कंजर्वेशन ऑफ स्नो लेपर्ड के बारे में। आपको दी गई हैं तीन स्टेटमेंट्स, पूछा जा रहा है इनमें से कौन कौन सी स्टेटमेंट्स आपकी यहाँ करेक्ट हैं। तो बेसिकली पहली स्टेटमेंट देखते हैं, कह रहे हैं कि 12 snow leopard range countries have adopted the Beijing declaration, किस चीज के ऊपर, on conservation of snow leopard. Second में कह रहे हैं India's first snow leopard conservation centre आपका हिमाचल प्रदेश में खोला जाएगा। थर्ड में कह रहे हैं कि India is also the party to the global snow leopard and ecosystem protection programme since 2013। तो ये आपको तीन स्टेटमेंट्स दी गई हैं with respect to conservation of snow leopard in India. तो थोड़ा सोचिए इसके बारे में, करेक्ट ऑप्शन आपको यहाँ मार्क करनी है, अच्छे से आंसर मार्क कीजिए, फिर डिस्कस करते हैं इस क्वेश्चन को। तो देखिए ये जो आपकी डिक्लेरेशन के बारे में बात की गई है तो बीजिंग डिक्लेरेशन आपकी विमेन राइट्स से रिलेटेड है, ना कि आपके कंजर्वेशन ऑफ स्नो लेपर्ड से। और जो यहाँ पर पहले स्नो लेपर्ड कंजर्वेशन सेंटर के बारे में बात की जा रही है तो ये भी आपका गलत है, ये आपका उत्तराखंड में खोलने की बात की गई है, ना कि हिमाचल प्रदेश में। तो यहाँ पर आपकी सिर्फ और सिर्फ थर्ड स्टेटमेंट ही करेक्ट है और उसी के आधार पर आपकी बी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन है। ठीक है जी, तो बेसिकली कौन सी वो डिक्लेरेशन थी, अगर वो बीजिंग नहीं थी तो वो थी आपकी बिश्केक डिक्लेरेशन। किर्गिस्तान की राजधानी है बिश्केक, जहां पर यह डिक्लेरेशन आपकी साइन की गई थी। तो बेसिकली इसमें जितनी भी आपकी 12 स्नो लेपर्ड रेंज कंट्रीज थी वो आए थे, उन्होंने अच्छे से ही इस डिक्लेरेशन को अडॉप्ट किया था कि वो स्नो लेपर्ड की कंजर्वेशन के ऊपर काम करेंगे। तो इसी के चलते उत्तराखंड अब आपका तैयार किया जा रहा है as the India's first conservation centre, जो कि आपका बेसिकली उत्तराखंड के जो उत्तरकाशी डिस्ट्रिक्ट है वहां पर एस्टैब्लिश किया जाएगा। और ये जो कंजर्वेशन सेंटर है ये किसके द्वारा बनाया जाएगा? उत्तराखंड की जो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट है along with the United Nations Development Programme as a part of its six year long project secure Himalayas. ठीक है जी। इसके अलावा अगर हम बात करें तो ये प्रोजेक्ट बेसिकली आपका कंजर्वेशन ऑफ स्नो लेपर्ड्स पे तो काम करता ही है, बट साथ साथ जो आपकी बाकी एंडेंजर्ड स्पीसीज हैं और उनके जो हैबिटेट्स हैं जो कि हिमालयाज में पाए जाते हैं उसके ऊपर भी काम करता है सिक्योर हिमालयाज। और ये आपका 2017 में शुरू किया गया था। तो इंडिया आपकी पार्टी भी है किसके? Global snow leopard and ecosystem protection programme के सिंस 2013। और बेसिकली इसी के चलते जो हमारी केंद्रीय सरकार है उन्होंने होस्ट भी की थी आपकी fourth steering committee of the this programme in October 2019 at New Delhi. ठीक है जी। तो इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से कि इंडिया की तरफ से कौन कौन से कंजर्वेशन एफर्ट्स लिए जा रहे हैं स्नो लेपर्ड की कंजर्वेशन के लिए, कि कौन कौन सी कमेटीज या कौन कौन से इस तरीके के प्रोग्राम्स हैं जो इंडिया ने ज्वाइन किए हैं। तो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, फिफ्थ क्वेश्चन, जहां पर कह रहे हैं कि जो आपका रिकवरी प्रोग्राम है ministry of environment forest and climate change द्वारा जो लॉन्च किया गया है for critically endangered species in India, उसमें आपकी twelve sorry twenty two wild life species आती हैं। अब आपको इन स्पीसीज के आधार पर बताना है कि क्या ये स्पीसीज आपकी उस लिस्ट में है या नहीं। तो यहाँ पर आपको पांच ऑप्शन दी गई हैं, इंडियन बुलफ्रॉग हो गया, स्वैम्प डियर हो गया, कैरकल हो गया, मैंडरिन डक हो गया और नीलगिरी ताहर हो गया। ठीक है जी, थोड़ा सोचिए इसके बारे में, करेक्ट ऑप्शन मार्क कीजिए, फिर डिस्कस करते हैं इस क्वेश्चन को। तो देखिए ये जो आपका इंडियन बुलफ्रॉग है और जो आपका मैंडरिन डक है ये आपके इस लिस्ट में नहीं है, उसके अलावा आपके बाकी तीनों लिस्ट में है और उसी के आधार पर सी ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन है। ठीक है जी। तो रिसेंटली ही क्या हुआ है कि मार्च के महीने में ही आपका जो कैरेकल है वो इंक्लूड किया गया है इस लिस्ट में। तो उसी के चलते आपके लिए करंट अफेयर के हिसाब से ये इंपॉर्टेंट है कि बेसिकली जो लिस्ट है इसमें कौन कौन सी स्पीसीज हैं, तो सभी के नाम आपको यहाँ पर प्रोवाइड किए गए हैं, इसे अच्छे से नोट कर लीजिए और टाइम एंड अगेन इसे रिवाइज भी करते रहिए। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आपके काफ़ी ज़्यादा ये इंपॉर्टेंट है। ठीक है जी। तो ये जो स्पीसीज रिकवरी प्रोग्राम है ये जो हमारी ministry of environment forest and climate change है उन्हीं का ही integrated development of wild life habitats का जो प्रोग्राम है उसी का ही एक कंपोनेंट है जिसके आधार पर आपके कुछ स्पीसीज आइडेंटिफाई की जाते हैं जो कि क्रिटिकली एंडेंजर्ड कैटेगरी में आती हैं और उन्हीं से रिलेटेड वो कंजर्वेशन एफर्ट्स भी वहां पर चला रहे हैं। ठीक है जी।
तो ये थे हमारे आज के पांच क्वेश्चंस। आई होप आप में से सभी नहीं फाइव आउट ऑफ फाइव यहाँ पर स्कोर किया है, बट स्टिल जो भी आपका स्कोर रहा है कमेंट बॉक्स में ज़रूर मेंशन कीजिए और इसी तरीके से रेगुलरली इस इनिशिएटिव को फॉलो करते रहिए, क्योंकि prelims का कुछ ही समय बचे हैं। अब आपको कोशिश करनी है ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन अटैम्प्ट करने की, ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस टेस्ट अटेम्प्ट करने की, ताकि जो आपकी प्रैक्टिस का लेवल है वो काफ़ी अच्छा रहे, आपके अंदर कॉन्फिडेंस आए और उसी कॉन्फिडेंस के साथ आप एग्जाम हॉल में एंटर करें। तो इसी के लिए हमने आपकी Pre-Mix रिवीजन सीरीज भी शुरू की है, जिसमें तीन क्वेश्चंस आपके पूछे जाते हैं पुराने Pre-Mix से रिलेटेड, जिसका रिवीजन सिलेबस आपको एक दिन एडवांस में दिया जाता है। जो भी इन क्वेश्चंस को करेक्टली आंसर करता है उन्हें मिलता है अमेजॉन का गिफ्ट कार्ड वर्थ फाइव हंड्रेड रुपीज़। ठीक है जी, तो आपको करना क्या है, तीन जो आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं R one, R two, R three, तीनों के आंसर्स करेक्टली पोस्ट करने हैं एक ही सीक्वेंस में अपनी ईमेल आईडी के साथ। जो सबसे पहले करेक्ट आंसर देगा उसे वहां पर ये उन्हीं की ईमेल आईडी पर फाइव हंड्रेड रुपीज़ का गिफ्ट कार्ड वाउचर भेज दिया जाएगा। ठीक है जी, किस तरीके से आप रिवाइज कर सकते हैं कि हमारा प्लेटफॉर्म है उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो यहाँ पर फ्री ऑफ कॉस्ट आप इस कोर्स में एनरोल कर सकते हैं, जहाँ पर सारे के सारे Pre-Mix आपके एक साथ कंपाइल्ड हैं subject wise, PDFs as well as videos आपकी सभी यहाँ पर अवेलेबल हैं। तो अच्छे से जाके आप रिवाइज कीजिए। तो आज के Pre-Mix रिवीजन सीरीज Environment का दिन है, तो Environment से रिलेटेड तीन क्वेश्चन देखेंगे। तो पहले क्वेश्चन में आपसे सिमलीपाल प्रोटेक्टेड रिजर्व से रिलेटेड कुछ स्टेटमेंट्स दी गई हैं, चार कोड्स आपको प्रोवाइड किए गए हैं, चार स्टेटमेंट्स हैं। थोड़ा देखिए इसे अच्छे से, हर एक स्टेटमेंट को अच्छे से पढ़िए, करेक्ट ऑप्शन मार्क कीजिए। फिर अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आर टू में which of the following pairs are correctly matched, तो यहाँ पर भी आपको तीन स्टेटमेंट्स दी गई हैं, उसी के चलते चार कोर्स दिए गए हैं, first generation biofuel, second generation biofuel. आपको बताना है कौन कौन से पेयर्स यहाँ पर करेक्टली मैच्ड हैं। आर थ्री में ecological causes of coral bleaching, अब इससे रिलेटेड आपको कुछ फैक्टर्स यहाँ दिए गए हैं कि कौन कौन से इसमें रिस्पॉन्सिबल रहेंगे। ठीक है जी, उसी के चलते आपको चार कोड्स यहाँ पर प्रोवाइड किए गए हैं। देखिए ये इन चार फैक्टर्स के बारे में क्या ये रिस्पॉन्सिबल रहते हैं, क्या ये इकोलॉजिकल कॉज रहता है आपके कोरल ब्लीचिंग का। तो ये थे आपके तीन क्वेश्चंस करेक्ट फॉर्मेट में R one, R two, R three के फॉर्मेट में इन क्वेश्चंस के आंसर सबमिट कीजिए। ठीक है जी, अब कल है आपका साइंस एंड टेक का दिन, तो कल जैसे कि हम इस वीक आपके फरवरी, मार्च और अप्रैल के Pre-Mix रिवाइज कर रहे हैं, तो उसी तरीके से आपको अपने ये Pre-Mix सारे रिवाइज करने हैं जो कि आपको Pre-Mix की कंपाइलेशन में अवेलेबल रहेंगी, जिसका डिस्क्रिप्शन में लिंक प्रोवाइड कर दिया जाएगा। और कौन से इनिशिएटिव चल रहे हैं हमारे कि prelims क्रैश कोर्स चल रहा है, जिसमें अगर आपको करंट पोर्शन रिवाइज करना है तो उसकी ऑप्शन अवेलेबल है। स्टैटिक और करंट दोनों चीज़ें आपको रिवाइज करनी है तो उसकी भी ऑप्शन है। prelims टेस्ट सीरीज जो कि अभी आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जितने ज़्यादा आप टेस्ट लगाएंगे उतना ही ज़्यादा आपके अंदर कॉन्फिडेंस आएगा और उतना ही बेहतर तरीके से आप उन सभी फैक्ट्स को रिटेन कर पाएंगे। तो इसमें सबसे जो फेवरेबल है वो है आपके लिए टेन टेस्ट की फुल लेंथ टेस्ट सीरीज, जिसमें आपको दस टेस्ट प्रोवाइड किए जाएंगे। ठीक है जी, अगर आपको पूरा कॉम्बो कोर्स ही लेना है तो उसकी भी ऑप्शन अवेलेबल है। सारी डिटेल्स वेबसाइट पर हैं, आप जाके चेक कर सकते हैं। अगर आपकी कोई भी क्वेरीज हो आप हमें कॉल कीजिए, हम आपकी हर एक क्वेरी को यहाँ पर रिजॉल्व करने की कोशिश करेंगे। सो आज के लिए इतना ही। All the very best and have a good night.